माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंग्र मोदी जी के नित्रित्व में बदल रहा है हमारा भारत घरेलू उत्पाद हो या हो फिर निर्यात उत्पादन और रोजगार स्रिजन की प्राथमिक्ता पर हमेशा रहा है उनका विशेश जोर स्टार्टप इंडिया, स्केल डिवेलप्मेंट, मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, प्रोडक्शन लिंक्ट इंसेंटिव्स इन सभी राष्ट्र नीतियों से देश में लगातार, नौक्रियों और रोजगार में अभूत पूर्व वृद्धी हो रही है और आप, इसी कड़ी में एक और नई पहर, दस लाख सरकारी पदों को त्वरित गती से, निश्पक्ष और पाल दर्शी प्रक्रिया से भरने का लिया गया है निर्णाय जो प्रधान मंत्री नरेंग्र मोदी जी के हमारे युवा शक्ती की उर्जा और साम मर्थे पर अटूट विश्वास को दर्शाता है आजादी के 75 वर्ष से 100 वर्ष के बीच के ये 25 साल भारत के लिए बहुत जादा है और आप आप वो लोग हैं जो इन 25 वर्षों में सबसे एहम प्रसासानी की ववस्ताओं का हिस्सा होंगे देश ने लिया है एक नया संकल्प और इस संकल्प को सिध्धी तक ले जाने की आत्रा में आप जुड़ रहे हैं हमारे युवा, महिलाएं, दिव्यांग जन, ग्रामीन, आकांक्शी जिलों में रहने वाले हमारे साथ ही अगले एक वर्ष तक हर महीने 75,000 से भी ज्यादा सरकारी पद भरे जा रहे हैं एक आर्थिक और सामाजिक क्रांती का सूत्रपात हुआ है और पनप रहा है हमारी युवा पीड़ी में नया जोश, नया आशाएं, और नया आत्मविश्वास सरकारी विभागों में अगले एक साल में 10 लाख नई भरतियां होंगी और पहले 75,000 पदों पर चैन प्रक्रिया पून हो चुकी है चैनित उमीद्वार अब भाग लेंगे देश निर्माण में चाहे UPSC हो, SSC या अन्य सरकारी रेक्रूट्मेंट्स सभी ने नियुक्तियों की समय बद्ध प्रक्रिया शुरू कर दी है चैनित उमीद्वार बनेंगे इंडिया अट 2047 के सशक्त साजिदार जब 10 लाख युवा कर्म योगी केंद्र सरकार में अपना कार्यभार संभालेंगे तो देश की सरकार होगी सशक्त बढ़ेगी कुशलता नागरिक सिवाओं में आएगी सुगमता और देश विकास के पत पर चलेगा और भी तेज रफतार से आज माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी इस रोजगार मेले का कर रहे हैं शुब आ रहा हूँ